Dosto, हाल ही में कोरोना की दूसरी लहर तूफान बनकर आई है, तभी तो संक्रमण के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि थोड़ी राहत की बात यह है कि इस बीच देश में टीकाकरण अभियान तेजी से चल रहा है। अभी तक करीब साढ़े तेरह करोड़ से अधिक लोगों का टीकाकरण हो चुका है और सरकार का ये ऐलान है कि 1 मई 2021 से 18 साल से ऊपर के सभी लोगों को टीका लगाया जाएगा। ऐसे में ये जान लेना बहुत ज़रूरी है कि Corona Vaccine lene ke pehle और बाद में हमें किस तरह की सावधानियां रखनी चाहिए। तो आज के इस video में हम इसी के बारे में बात करेंगे कि Corona Vaccine लगवाने से पहले और बाद में किस-किस तरह की सावधानियां आपको रखनी चाहिए। दोस्तों, अगर आपको किसी दवा से एलर्जी है तो कोरोना की वैक्सीन लेने से पहले ये बात आप आपके डॉक्टर को ज़रूर बताएं। टीकाकरण से पहले अच्छी तरह से खाना खाएं, यानी कि स्वस्थ आहार लें और भरपूर नींद लेना भी बहुत ज़रूरी है। जितना संभव हो उतना आराम करने की कोशिश करें। अगर आप टीका लेने से पहले अस्वस्थ महसूस करते हैं तो डॉक्टर से पहले परामर्श जरूर लें। दोस्तों, जिन लोगों को डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर जैसे रोग हैं, जिन्हें कैंसर है और जो लोग कीमोथेरेपी करा रहे हैं, वो टीका लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह जरूर करें। जिन लोगों को कोरोना के इलाज के रूप में प्लाज्मा या मोनोक्लोनल एंटीबॉडी प्राप्त हुए हैं, वे टीका लेने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें। पिछले डेढ़ महीने में जो लोग कोरोना से संक्रमित हुए हैं, उनके लिए भी टीका लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, टीकाकरण केंद्र पर वैक्सीन लगाने के बाद कुछ देर के लिए लाभार्थी को वहीं पर बैठाया जाता है ताकि ये देखा जा सके कि उसे कोई गंभीर समस्या तो नहीं हो रही है। अगर लाभार्थी को किसी तरह की कोई समस्या नहीं है तो उसे वहां से जाने दिया जाता है। इसलिए वैक्सीन लगाने के कुछ समय बाद तक टीकाकरण केंद्र पर मौजूद रहना चाहिए ताकि ये देखा जा सके कि लाभार्थी को किसी तरह की गंभीर समस्या तो नहीं हो रही है। दोस्तों, शरीर के जिस हिस्से पर वैक्सीन लगाई गई है वहां पर दर्द होना एक आम बात है, इससे बिल्कुल भी ना घबराएं। वैक्सीन की वजह से बुखार भी हो सकता है और कुछ लोगों में ठंड लगने और थकान जैसे कुछ अन्य परिणाम भी नजर आते हैं, लेकिन ये सभी दुष्प्रभाव कुछ ही दिनों में पूरे हो जाते हैं, इसलिए इनसे घबराने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, अगर आप वैक्सीन ले चुके हैं तो ये मत समझिए कि आप कोरोना से संक्रमित नहीं हो सकते, क्योंकि विशेषज्ञों के अनुसार वैक्सीन गंभीर रूप से बीमार होने से बचाती है, ना कि संक्रमण से। इसलिए टीका लगने के बाद भी कोरोना से बचाव के नियमों का पालन करते रहना बहुत ज़रूरी है, जिसमें मास्क पहनना, 6 फुट की सुरक्षित शारीरिक दूरी रखना और हाथ धोना शामिल है। अगर बहुत ज़रूरत ना हो तो घर से बाहर ना निकलें, तभी कोरोना से बचाव संभव है।
दोस्तों, आप टीका लगवाने जा रहे हैं तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आप खान पान को सही रखें, स्वस्थ आहार लें, तला भुना न खाएं और ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीते रहें। चूँकि ये गर्मी का मौसम है, इसलिए इस गर्मी के मौसम में तरबूज, खीरा, ककड़ी जैसे पानी से भरपूर चीज़ों का सेवन करें। इस दौरान शराब, सिगरेट आदि से दूरी बनाकर रखें। इन चीज़ों का ध्यान टीका लगवाने के बाद भी रखें और स्वस्थ खाना खाएं। इससे आपको कोरोना की इस लड़ाई में काफ़ी मदद मिलेगी। तो ये थी दोस्तों Corona Vaccine लेने से पहले और बाद में हमारे ध्यान में रखने के लिए कुछ ज़रूरी सावधानियाँ।